Rani's kitchen में हलवा बनना स्टार्ट हो चुका है। भूख बढ़ चुकी है मेरी। खाना है? आपको खाना है हलवा? आइए welcome welcome.
Hello beautiful people, my YouTube family and friends. आज है संडे और संडे को बनता है कुछ स्पेशल, और स्पेशल में अगर मीठा हो जाए तो फिर क्या ही कहने। मीठा खाने वाले जल्दी जल्दी आ जाएं, Rani's Kitchen को ज्वाइन कर लें, तभी ना आप मीठा खा पाएंगे। इस बार का सारा जिम्मा इस बड़े से एप्पल शेप बाउल ने उठाया है। खुल जाओ खुल जाओ, आपने अपने अंदर क्या छुपाया है? खुल जा बच्चा। हाँ, गुड बॉय। इसमें दाल भिगाई है। तो आज Rani's Kitchen में बनने जा रहा है very very yummy yummy tasty moong dal का halva. नहला धुला के इसे पाँच छः घंटे भिगाने के बाद पीसना है। ओ जी, पीसना क्या है, दाल का तो हलवा हमने पहले ही बना लेना है। रेसिपी स्टार्ट होने के पहले जो नहीं आए हैं वो भी जल्दी से आ जाएं। लीजिए, दाल को पीस लेते हैं। एक भी दाल का दाना दिखना नहीं चाहिए। दाल के भी कई रूप हैं ना। कुछ दिन पहले कचौड़ी बनाई थी, आज वही दाल हलवा बनाने जा रही है। जैसे इंसानों के कई रूप होते हैं, वैसे ही इंग्रेडिएंट्स भी अपने कई रूप दिखाते हैं, पर वह आपको टेस्ट देते हैं। अब एक पैन गरम किया, उस पर ऐड कर दिया एक बाउल पानी। अब नहाने की बारी थी शक्कर की। एक बाउल शक्कर ऐड कर दिया। इसे भी हम नहला धुला के बाहर निकालेंगे। इससे बनेगी चाशनी। इस पे ऐड करेंगे इलायची पाउडर, दस पंद्रह धागे केसर के। चलिए शक्कर मैडम, अब बाहर निकल जाइए। और तेरी, ये क्या हुआ? शक्कर को तो नहाने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इसने कह दिया मैं नहीं आ रही बाहर।
कुछ इंग्रेडिएंट्स तो ऐसे हैं कि ज़िंदगी भर नहाते ही नहीं, अगर उन्हें नहलाया जाए तो वो पानी के ही हो जाते हैं और अपनी मिठास पानी को दे देते हैं। अब हमें ये समझ में नहीं आता कि हम चीनी बने या हम पानी बन जाएं। ओ जी, बनना क्या है, हम तो है ही पानी, जो भी जिस तरह भी ढालना चाहे हमें ढाल लेता है। और सारी ज़िंदगी हम किसी भी रंग में किसी भी रूप में ढलते जाते हैं। चीनी घुल गई, चाशनी तैयार हो गई। इसे करते हैं साइड। अब आ गया खुला वाला पैन। हलवा बनाने के लिए हमेशा बड़ा बर्तन लेना चाहिए। मूंग दाल का हलवा ना वैसे भी पार्टियों की जान होता है। जो ना करे मापियो वो करे क्यों। तो जी आप मुझे ये बताएं कि हलवा कब बनता है? हलवा जब मन कर जाए तब बनता है, जब कोई हलवे की याद दिला दे तब बन जाता है, जब कोई फरमाइश कर दे तब हलवा बन जाता है। घी गरम हो जाने पे सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स है सूजी एक बाउल और एक बाउल बेसन। ये दोनों ने बहुत ज़बरदस्त काम करना है, आप देखिएगा आगे। इन्होंने ना दाल को पैन में चिपकने ही नहीं देना। हाँ जी, सूजी और बेसन भी हलवा बनाते हैं। जब मौसम सुहाना हो जाए तो हलवा बनता है। किसी पार्टी में हम जाएं और वहाँ पे हलवा ना मिले तो घर आके हम हलवा बनाते हैं। जब घर में पूड़ी बन जाए तो हलवे की याद आती है। Rani's Kitchen में तो हलवा बन रहा, फिर आप बताएं आप हलवा कब बना रहे हैं? सूजी बेसन थोड़ा रोस्ट हो जाए तो पीसी हुई दाल ऐड कर देनी है। और हलवा बनता है सूजी का, बेसन का, आटे का, मूंग दाल का, गाजर का। और जब ठंड आ जाए और गर्मा गर्म कुछ खाने का मन कर जाए तो हलवा बनता है। कुछ मीठा खाने का मन कर जाए तो हलवा। इस बार तो मैंने बोला ही नहीं, इस बार आपने बोला, मैंने सुना। और जब घर में गेस्ट आ जाएं तो हलवा बनता है। <laughs> हलवा ना हुआ तमाशा हो गया, ये तो कभी भी बन जाता है। और तो और किसी के घर से घी की सुगंध आ जाए तो भी हलवा बनता है। जब घर में कोई छोटे मोटे फंक्शन हो या बर्थडे पार्टी हो तो भी हलवा बनता है। और बैठे बैठे याद आ जाए कि हमने हलवा कब खाया था, फिर हलवा बनता है कि चलो फिर से बना के इसे खाते हैं।
बातों में खो नहीं जाना, लगातार इसे हिलाते रहना हिलाते रहना, कभी इस हाथ से कभी उस हाथ से, तभी ना हलवा बनेगा। अगर आपको बातों का हलवा पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ Rani's Kitchen को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके बताइए कि आप कब कब हलवा बनाते हैं। और जब मैं ड्राई फ्रूट्स को छोटे छोटे पीसेस में कट करूँगी, किशमिश, बादाम बड़े प्यार से कट किया है एक एक पीस को, क्योंकि दिमाग में पिस्ता पिस्ता को भी बड़े आराम से छिल के छोटे पीसेस में कट किया है। अब आ जाएंगे काजू। काजू के भी छोटे छोटे पीसेस किए हैं। ये दिमाग में चल रहा था कि ये सारे पीसेस जब हम कट करेंगे ड्राई फ्रूट्स के तो बनेगा हलवा। ये इंग्रेडिएंट्स भी तो चार चांद लगाते हैं हलवे पे। काजू, बादाम, पिस्ता एंड किशमिश। ये शाही लोग हैं और मोस्टली ये एक साथ ही आते हैं। चारों पक्के दोस्त हैं और चारों मिलकर ही हलवा बनाते हैं, या यूँ कह लीजिए स्वीट डिशेस बनाते हैं। इनसे मुलाकात करते करते हलवा भी हो गया गोल्डन ब्राउन। अभी भी हिलाना जारी है, वो बंद नहीं करना, बस मिक्स करते जाओ, मिक्स करते जाओ। दानेदार मूंग का हलवा बनने वाला है। बीच में थोड़ी देर के लिए फ्लेम को हाई करना है, क्योंकि अब इस पे ऐड होगी चाशनी जो बन के साइड में रेडी बैठी है। इतनी बार हलवे का नाम सुन सुन के आपको खुशबू तो आ रही होगी, है ना? खुशबू आए तो टाइम हो गया चाशनी ऐड करने का। चाशनी थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है, अब इसे थोड़ा थोड़ा करके हम ऐड करेंगे। थोड़ा और मिक्स कर लेते हैं, तभी ना हलवा बनेगा। ओ my God, पता नहीं मैंने एक बार हलवा बनाते हुए कितनी बार हलवा बना डाला। चाशनी ने करनी अपने मन की है, क्योंकि वो नहा के बाहर भी नहीं आई थी। कर लो भाई, आप भी अपने मन की कर लो, क्या करें, आखिर आना तो पड़ेगा। थोड़ी थोड़ी ऐड करते जाइए और इसे मिक्स करते जाइए।
और चाशनी डालते वक्त आपको फ्लेम कर देनी है लो। मिक्सिंग जारी रखिए, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे शाही मेहमान आने वाले हैं। थोड़ी देर पहले आप उनसे मिल चुके हैं। काजू, पिस्ता, बादाम, किशमिश। अब कीजिए मिक्स, अब बनेगा हलवा। जब ये चारों मिक्स होते हैं तो भी हलवा बनता है। ऐसा ना हो कि हलवे का नाम इतनी बार सुनने के बाद आपको इसे बनाने का मन ही ना करे। नहीं, आपको इसे ज़रूर बनाना है और पार्टी वालों को दिखाना है कि हम भी मूंग दाल का हलवा घर पर बना सकते हैं, और वो भी आपके जैसा नहीं, उससे भी टेस्टी। तो चलिए हलवा हो गया डन डना डन डन। और अब इसे करते हैं डिश आउट। इतनी दोस्ती हो गई कि आपका मन ही नहीं कर रहा कि इसे डिश आउट किया जाए, पर करना तो पड़ेगा, तभी तो खाया जाएगा हलवा। इस बार ये एप्पल पॉट की फरमाइश थी कि मैम दाल मुझमें भिगाई थी तो डिश आउट भी मैं ही करूँगा। चलिए ठीक है, आपकी बात मान लेते हैं, आप ही कर लीजिए डिश आउट। आ गई डिश, अब हलवा आएगा आउट। और आप सभी देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि फटाफट जाइए और हलवा बनाइए। मेरा किसी भी समय मन कर सकता है कि मैं आपके घर आ जाऊं, उसमें खूब सारे ड्राई फ्रूट्स डालिएगा, वो मुझे बहुत पसंद है। कोई तो बना के बुलाओ, हर बार मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, पर किसी की कॉल मैसेज नहीं आती कि मैम आप आ जाइए, हमने ये डिश आपके लिए बनाई है। चलिए आप ना बुलाएं, मैंने एक बाइट टेस्ट करने के बाद इसे रख दिया संभाल के। ये आपका वेट कर रही है, आप जल्दी आइएगा। Thank you for watching.
मजा आया, बहुत मजा आया हलवा खा के। आपको भी हलवा खाना है, Rani's Kitchen को ज्वाइन करो।